ओम स्याद्दे आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर हमारे एटिट्यूड्स, हमारा द्रश्टी कौन दूसरों के विभार के लिए जिम्मेदार होता है आज मनुस ने जितना द्रश्टी कौन बिगाड लिया है उतना पहले कभी नहीं बिगाडा था ऐसा हो गया है कि उन्हें संसार में कोई भी मनुस अच्छा नहीं लगता जबकि संसार में अच्छे लोगों की तो कोई कमी नहीं है क्योंकि उन्हें कहीं से धोका मिला है उनको बार-बार अपमानित किया गया है लोगोंने उनके भोलेपन सरलताया, इमानदारी का दुरुपयोग किया है, फाइदा उठाया है, तो उन्हें ऐसा लगता है, इस अंसार में सभी लोग बहुत ही खराब है, हमारा ब्राह्मन परिवार तो बहुत स्थ्रेष्ट परिवार है, ये देवकुल की महानात्माओं का परिवार है, ये भगवान का परिवार है, ये वो परिवार है, जिसमें सभी ने पवितरता अपना ली है, ये वो परिवार है, जो सभी भगवान के कारियों में लग गए हैं, जिनोंने अपने जीवन को परिवर्तन करने का संकल्प कर लिया है, और जो कर रहे हैं, तो हमार इस परिवार जैसा परिवार तो और कोई हो भी नहीं सकता ये ठीक है कि सबके अपने अपने संस्कार हैं विचार हैं पुटसार्थ है भग्य है और राजधाने भी स्थापित हो रही है इसमें वेराइटी होंगे राजहरानी तो गिने चुने होंगे 108 रतन बाकी सहुकार पर जा होगी कुछ लाख और से सभी तो साधन पर जा होगी तो वेराइटी इसमें होना बिलकुल निश्चित है बड़ा नेचुरल है सभी एक समान पुटसार्थी हो भी नहीं सकते तो हमें ये याद रखना है के हम राज्ये स्थापित कर रहे हैं इसमें वेराइटी होना बड़ा नेचुरल है दूसरी बात हम सभी आत्माएं जनम जनम के साथी है यहां वही साथी बने हैं जो जनम जनम साथ रहे हैं जिनका जनम जनम का कर्मों का खाता है अच्छा या बुरा अब वो सब खाते हमारे सामने आ रहे हैं किसी ने आपको बहुत सताया हो उसके लिए मन में बदले की भावना अगनी की तरह देखती रहती है पता नहीं चलता क्यों उस व्यक्ति को देखते ही मन क्रोज से भर जाता है ये पूरुजन्मों का खेल है इस समय जिनके पास रेश ज्ञान और योक का बल है उन्हें अपनी भावनाओं को बिलकुल निर्मल कर देना चाहिए इसे सुईकार कर लेना चाहिए कि ये वैराइटी तो है और रहेगी लेकिन इस समय हमें इस से उपर उठकर शाक्सी भाव, सुब भाव और छमा भाव के द्वारा अपने चित को निर्मल और स्यांत कर देना है अब हम किसी से वदला लेकर क्या करेंगे हमारी दुर्भाव नाएं हमें भी कस पहुँचाएंगे दुसरों को भी कस पहुँचाएंगे और हम इस वरिये कारिये में भी सहभागी नवन के विगन पैदा करने वाले बन जाएंगे तो सभी साक्सी भाव धारन करें कर्मों का हिसाब किताब चुक्त हो रहा है ये याद करें आत्माएं हिसाब लेने कर्ज लेने आई हैं ये याद करें और सब के लिए एक सुन्दर द्रश्टी रख लिया करें ये देव कुल की महान आत्माएं हैं ये भगवान के बच्चे हैं इन्होंने भी महंत्याग किया है इन्होंने भी सेष्ट पत पर कदम रखा है देखे जब हम दूसरों को ग्यान देते हैं कितनी भावनाएं होती हैं कि ये बाबा का बन जाए ये भी सनमार्ग पर आ जाए तो जो सनमार्ग पर आ गए हैं, उनके लिए मन में घरना या इर्षादवेश समाप्त कर देना है, क्योंकि यहां सबका अपना अपना पार्ट भी है, और हम उनकी महनताओं को देखेंगे, महनताओं भी उनमें बहुत हैं, कम से कम प्योर जीवन अपनाया है, किसी ने अपने जीवन को बाबा पर बलिहार किया है, उनका भगवान से मिलन हुआ है, वो भी पुन्यात्माएं हैं, ऐसी द्रस्टी यदि हम रखेंगे, तो हमारा चित स्यानत रहेगा, सबसे बड़ा फाइदा हमें यह होगा, तो आज सारा दिन हम साक्षी भाव अपनाएंगे, और सभी ब्राह्मनात्माओं के लिए यह द्रस्टी रखेंगे, यह देवकुल की महानात्माएं हैं, बाकी सभी के लिए यह भगवान के बच्चे यह भी स्रेष्ट हैं, और अभ्यास करते रहेंगे, कि बाबा की रंग बिरंगी किर्णों का फाउंटेन मुझ पर निरंतर पढ़ हैं, ओम से दिए